हेलो मेरे सब्सक्राइबर, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। आज हम आपको दर्शन कराने वाले हैं महाकाल के। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक एंड कमेंट्स। तो चलिए देखिए, हम सुबह के 11 बजे के निकले थे महाकाल जी के दर्शन के लिए उज्जैन। तो हम बहुत ही मज़ा आया जाते टाइम भी, क्योंकि सड़क पे ना कोई ट्रैफिक और इतनी साफ़ सुथरी रोड थी, ना कोई पॉल्यूशन। इंदौर में सच में बहुत साफ़ सुथरी जगह है, जहाँ तक मैंने जब से सुना था और आज इस बार मैंने देख भी लिया। अभी हम दो ही दिन हुए हैं आए हुए। हम जब इंदौर गए थे तो हमने कहा चलिए हम महाकाल जब इंदौर आए हैं तो उज्जैन में महाकाल के दर्शन करना भी बनता है, तो चलिए आज हम महाकाल के दर्शन आपको भी कराएं। तो देखिए आपको ये सामने दिख रहा होगा ये दरबार, ये एंट्री एंट्री पॉइंट है महाकाल के दरबार में जाने के दर्शन के लिए। यहाँ से रोड जाती है अंदर की तरफ, जो कि हमें ujjain mahakal की तरफ ले जाती हैं। ये देखिए हम जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ पे हमें ये लाल चंदन से माथे पे इन्होंने महाकाल के लिखवाया, महाकाल और साइड में त्रिशूल और ओम बने। सबके माथे पे आपको ये वहाँ देखने को मिलेगा। बहुत सुंदर तरीके से ये कलाकृति इन्होंने हमारे माथे पे करी थी। देखिए कितने सुंदर तरीके से ये उन पर्सन पे बना रहे हैं। देखिए अभी ये चंदन लगा के अभी ये महाकाल लिखेंगी। ये कैप्चर करने में मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, क्योंकि वहाँ पे उज्जैन में आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पे सभी के माथों पे, देखिए बच्चों तक के माथे पे आपको ये सब देखने को मिलेंगी। महाकाल से माथा सजाया हुआ है। ये देखिए यहाँ से एंट्री था, एंट्री द्वार था यहाँ से माता महाकाल जी के यहाँ। ये देखिए हम चल रहे हैं, हमने प्रसाद भी ले लिया भगवान जी पे चढ़ाने के लिए। यहाँ से देखिए यहाँ पे काफ़ी रास्ता संडे वाले दिन, क्योंकि संडे को जाते सबकी छुट्टी होती है, जगह जगह से लोग घूमने आते हैं महाकाल जी के दर्शन के लिए। तो बहुत ज़्यादा रश था, क्योंकि सोमवार से शनिवार में इतना नहीं होता जितना संडे होता है। तो इसलिए यहाँ से देखिए ये अंदर महाकाल जी के दर्शन के लिए हम यहाँ से अंदर एंट्री करी हमने। ये हम चलते जा रहे हैं, वहाँ पे आप देख ही रहे होंगे अंदर की तरफ लोग जा रहे हैं। कहते हैं ना जब भी भगवान जी बुलाते हैं तभी जाना हो पाता है। तो देखिए आज इन्होंने आज हमें भी याद करा भगवान जी ने, आज हम भी उन्हें दर्शन के लिए जा रहे हैं। कितना अच्छा लगता है जब भी हम भगवान के द्वार पे जाते हैं, खासकर उज्जैन में महाकाल जो कि कालों के काल हैं। मैं शिव जी को बहुत मानती हूँ, तो मुझे बहुत मज़ा आता कि मैं भगवान जी के दर्शन करने जा रही हूँ, भगवान जी ने मुझे बुलाया। देखिए कितनी भीड़ आपको देखने को मिल रही होगी, आगे कितने सारे लोग हैं जो महाकाल जी के दर्शन के लिए जा रहे हैं। ये देखिए यहाँ से काफ़ी अंदर चलना पड़ रहा था, क्योंकि महाकाल जी काफ़ी अंदर विराजमान थे। कहते हैं ना भगवान जी के दर्शन करते थे थोड़ा सा तो चलना पड़ता ही है। ये देखिए आके आप भीड़ देखिए।
ये देखिए, ऊपर टीवी भी चल रही है जिसमें आपको महाकाल जी का लाइव दिख जाएगा। देखिए अभी आप इसमें थोड़ा मैं ज़्यादा ले नहीं पाई, आगे वाली जो टीवी होगी उसमें आपको देखने को मिलेंगी। उनकी अभी महाकाल जी की वहाँ पे लाइव चल रहा था, जो साफ़ सफ़ाई कर रही जा रही थी उनकी वहाँ पर। तो देखिए अभी आप देखिए वहाँ पे सभी लोग, ज़्यादातर लोग वीडियो कैप्चर कर रहे थे, फ़ोटोज़ खींच रहे थे, क्योंकि जब हम कोई जगह जाते हैं तो वहाँ की यादों को अपने साथ रखते हैं। ये देखिए एक कुंड बना हुआ है बाहर की तरफ़, इसमें थोड़ा पानी है और इतने सुंदर तरीके से इस भवन को सजाया गया है, इतनी सुंदर सुंदर आकृति है कि देखिए आपको बहुत अच्छा लगता है जब भी वो देखिए उस उधर महाकाल जी विराजमान है तो हमें वहाँ जाना है। आप भीड़ देख ही रह सकते हैं कितने उत्साह से लोग यहाँ पे भगवान जी के दर्शन के लिए आए हैं, बच्चे आए हैं। ये देखिए देखिए ऊपर टीवी में महाकाल जी की लाइव जो कि वो साफ़ सफ़ाई कर रहे हैं उधर पंडित जी। और ये देखिए सामने महाकाल जी विराजमान है, आपको दिख ही रहे होंगे। मैं सिर्फ़ यहाँ पे ज़्यादा वीडियो बना नहीं पाई थी क्योंकि वहाँ पे लोग बनाने नहीं दे रहे थे, वहाँ पे जो पुलिस वाले करते हैं मना कर रहे थे, तो फिर भी मैंने आप लोगों के लिए थोड़े से बना लिए। देखिए आप दर्शन कर लीजिए महाकाल के। जय भोलेनाथ, सबको खुश रखें, सबकी मनोकामनाएँ पूरी करें। ये देखिए हम जब वहाँ से बाहर आए तो देखिए कितना सुंदर भवन बना हुआ है। यहाँ पे भी कहते हैं शिव जी के चौरासी पिंड है जिनकी पूजा की जाती है, जगह जगह मंदिर बने हैं। तो उन चौरासी चौरासी में ये भी एक स्थान है, ये एक कुंड है। मतलब जहाँ यहाँ पे नहाकर भगवान जी के दर्शन करने जाते हैं। बट हम घर से नहा के आए थे और ये जो कुंड है यहाँ पे अभी बंद करा हुआ था, यहाँ पे कोई नहा ही नहीं रहा था ज़्यादा लोग, तो इसलिए हम नहा नहीं पाए। ये देखिए आपको ये चीज़ देख सकते हैं, वहाँ पे मंदिर में एक ये भी स्थान है, यहाँ पे 108 दिए जलते हैं। ऊपर आप उस पर्सन को देख ही रहे होंगे, वो उसमें तेल डाल रहे दियों में ऊपर चढ़कर। ये जब रात के टाइम पे जलते हैं तो बहुत सुंदर लगता है। ये हम आपको आगे दिखाएँगे। ये भी हम भगवान जी के दर्शन के लिए आए थे। बहुत सारे मंदिर आपको उज्जैन में दिख जाएँगे, जगह जगह मंदिर हैं, बहुत सुंदर तरीके से बनाए गए हैं। देखिए वो ऊपर पर्सन जो उसमें तेल डाल रहे हैं दियों में, मैंने थोड़ा जूम करके लिया था, वो आप देख सकते हो ऊपर कितने सुंदर तरीके से जब ये मिलते हैं तो बहुत सुंदर लगता है। बहुत सुंदर लग रहा था हमें जब उज्जैन पहुँचे थे तो हमें बहुत खुशी हो रही थी। वो हम सुबह से लेकर शाम तक मंदिरों में घूमे। मैंने कुछ अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ भी खींची ताकि मैं आपको भी दिखा सकूँ, वीडियोस बनाई। ये देखिए एक नारियल मतलब उसमें रखा गमले में, इसके अंदर माता विराजमान है। ये देखिए अंदर आपको दिखाती हूँ मैं। ये देखिए कितना सुंदर लग रहे हैं माता, कितना सुंदर तरीके से। मतलब उज्जैन तो एक मतलब भगवान जी की नगरी बनी हुई है, जहाँ पे जगह जगह आपको भगवान जी दिखेंगे। मतलब एक कोई भी बंदा जाएगा तो एक दिन में कोई नहीं घूम सकता, कम से कम चार पाँच दिन उनको उज्जैन में घूमने को चाहिए ही चाहिए। यहाँ पे भी उन्हीं चौरासी पिंडों में से एक भगवान जी हैं। जी देखिए आपको मैंने आप बताया था चौरा एक सौ आठ दिए था, देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं जलते हुए, आप देखिए।
कितना सुंदर नज़ारा है। ये देखिए कितने सुंदर तरीके से इन्हें जलाया जाता है। पहले सही में तेल डाले, फिर रात के टाइम में लगते हैं। यहाँ पे माता, यहाँ पे भगवान जी की आरती होती है, शिव जी की पिंड की, जो मैंने आपको बताया चौरासी पिंड थे। उनमें से हम ये हरी हरी शायद हर इतनी नाम मैं भूल गई हूँ क्योंकि बहुत टाइम बाद, बहुत पहली बार मैं वहाँ गई हूँ। यहाँ पे देखिए उनकी आरती हो रही है। टीवी में आप देख सकते हो कि लाइव दिखा रहे थे टीवी में, बाहर टीवी लगा हुआ था और उसमें लाइव आरती चल रही थी अंदर से। यहाँ बाहर खड़े होके यहाँ पे सब आरती कर रहे थे, ये देखिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही। प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि सबको भगवान जी।